नागपंचमी के अवसर पर भक्तों ने मंदिर पहुंचकर नाग देवता की पूजा अर्चना की। इस दौरान भक्तों ने नाग मंदिर में अपनी मन्नत भी मांगी। कहा जाता है कि नाग देवता के इस मंदिर में भक्तों की मुरादें पूरी होती है। वहीं मंदिर के पुजारी के मुताबिक नागपंचमी के अवसर पर नाग नागिन के जोड़े दर्शन भी देते हैं।
मैं इस समय खड़ा हूँ खातेगांव पुलिस थाना परिसर के नाग देवता के मंदिर परिसर में। आप देख रहे हैं ये वर्षों पुराना नाग देवता का मंदिर बना हुआ है। कहा जाता है कि यहाँ जो भी मान मन्नतें मानी जाती है वो पूरी हो जाती है। इतना ही नहीं, पंडित जी का ये भी कहना है कि यहाँ नाग और नागिन का जोड़ा भी देखा जाता है। वर्ष में दो बार वो दर्शन देता है, एक बार शिवरात्रि पर और दूसरी नागपंचमी पर। उनका ये भी कहना है कि ये मंदिर में जो भी मांग मन्नतें मानी जाती है उसकी पूरी होती है और ये भी कहा जाता है कि थाना परिसर का ये नाग देवता रक्षक है।
देवास जिले में नागपंचमी पर्व बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। नागपंचमी पर श्रद्धालुओं ने बड़ी संख्या में नाग मंदिर पहुंचकर नाग देवता की पूजा अर्चना करके उनकी आराधना करते हुए उन्हें दूध का प्रसाद चढ़ाया। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे देश में नागपंचमी का पर्व धार्मिक आस्था का प्रतीक माना जाता है। सनातन धर्म में सावन शुक्ल पक्ष की पंचमी को नाग देवता की पूजा का विशेष महत्व होता है। मान्यता है कि नागपंचमी पर नाग देवता की पूजा से शिव की आराधना भी सिद्ध हो जाती है। इसके साथ ही नाग देवता की पूजा अर्चना से जीवन काल में राहु केतु की महादशा के साथ कल्प सर्प दोष से भी मुक्ति मिलती है। बताया जाता है कि देवास जिले के खातेगांव में एक ऐसा चमत्कारी नाग मंदिर है जहां जो भी मन्नत मांगी जाती है वो पूरी हो जाती है, इसलिए यहाँ काफी दूर से श्रद्धालु दर्शन के लिए पहुंचते हैं। वहीं मंदिर के पुजारी के मुताबिक नागपंचमी और महाशिवरात्रि पर यहाँ नाग नागिन का जोड़ा मंदिर तक पहुंचता है। कई श्रद्धालु उनके दर्शन भी कर चुके हैं।
थाना परिषद में पूजन दुर्गा मंदिर की, नाग मंदिर की, हनुमान मंदिर की करते हैं। तो आज हमारे को इसका वही पचासवा साल हो चुका है करते करते क्या और आगे जो है और भगवान हमारे जब तक चलाएगा जब तक हम करते रहेंगे क्या इसके बाद जो भी प्रभु की इच्छा है वो होता रहेगा। और नाग पंचमी कई वर्षों से आ रही है और करते हैं। सब महिला मंडल पान प्रसादी आदि भगवान को अर्पित करते हैं, दूध अर्पित करते हैं। क्या बड़ी श्रद्धा और प्रेम भाव से होता है, पूर्ण हो जाती है। जैसे कि कोई क्या लड़का लड़की नहीं होता है, क्या उसकी मन्नत पूरी होती है, या अपंग उसमें आ जाते हैं पायलिए में, क्या लकवा लग जाता है उसमें आ जाते हैं, वो भी ठीक हो जाते हैं बाबा की आशीर्वाद कृपा से। क्या ऐसा इनका अनुभव है।